नमस्कार, मैं हूं उपेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Nation Bharat. बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर लगातार सवाल उठ रहे थे कि पंचायत चुनाव कब होंगे, क्योंकि जिस तरह से लगातार प्रत्याशी इस बात को सवाल रख रहे थे, लगातार मीडिया में भी इस बात का खबर चल रहा था कि आखिर पंचायत चुनाव होंगे कब, क्योंकि जिस तरह से कोरोना के हालात है, बिहार के बिगड़ते हालात है, लगातार कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ रही है, मौत के आंकड़े बढ़ रहे हैं, लगातार स्थिति को देखते हुए सरकार ने एक अहम फैसला लिया है कि बिहार में पंचायत चुनाव जो है जल्द ही होंगे। मैं आपको पूरा मामला बता दे रहा हूं। बिहार पंचायत चुनाव की तारीखों का इंतजार कर रहे लोगों को लिए खुशखबरी है। Chhath पूजा के तुरंत बाद बिहार पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी हो सकती है। प्रशासन कोरोना संक्रमण से बचाव के साथ साथ त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव की तैयारी में भी युद्ध स्तर पर लगा है। प्रशासनिक सूत्रों की माने तो भारत निर्वाचन आयोग और राज्य निर्वाचन आयोग के बीच पंचायत चुनाव को लेकर आपस में सहमति बन गई है। अब मात्र चुनावी तिथियों की घोषणा होना बाकी रह गया है। EVM का मसला करीब करीब सुलझ गया है। अब तय है कि multi post M three model नहीं बल्कि सिंगल पोस्ट EVM M two model से पंचायत चुनाव कराया जाएगा। ऐसे में पूरी संभावना है कि बिहार पंचायत चुनाव में कई चरण में मतदान होगा। कारण ये कि ये वही EVM है जिसका प्रयोग लोकसभा विधानसभा चुनाव में होता है। और मैं आपको बता दूं कि बिहार पंचायत चुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग को सात से आठ लाख EVM की आवश्यकता होगी। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव ने कहा है कि सात से आठ लाख EVM उपलब्ध हो जाती तो मतदान कराने में समय कम लगेगा, लेकिन इसका दूसरा पक्ष यह भी है कि कितनी EVM उपलब्ध हो पाती है। अगर EVM की संख्या कम होती तो मतदान लंबा खींचा जा सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि जल्द ही बिहार में Chhath पूजा के बाद ही सरकार के द्वारा यह आदेश निकाला जाएगा कि, कि कब किस डेट में कब चुनाव होंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि तुरंत Chhath पूजा के बाद में जल्द ही चुनाव की तारीख घोषित की जाएगी। तो ऐसे तमाम खबरें देखने के लिए आप देखते रहें Nation Bharat.
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।